लेक्षे नमबर फिफ्थ का फर्स्ट कोशिन आपके सामने है और इसको पहले हम लोग पढ़ देते हैं और आप एक काम करिएगा जब आपका यह देखे फर्स्ट कोशिन आपने यहाँ पर पॉस किया और पहले खुद से लगाईए और अगर लग जाए तो भी और ना लगे आप आगे वीडियो फिर देखिए आप ठीक है तो देखें यहाँ पर क्या है तो आप लोग इसको पांस करके पहले लगा सकते हैं और हम लोग चले इसको यहाँ पर साल्फ कराते हैं तो देखेंगा तीन वेक्टर हैं सबसे पहले यहाँ पर A B देखें इस तरफ चला वन यूनिट का है फिर बदाए इसका हम लोग ने वेक्टर डायग्राम बनाया तो हेड टू टेल बदाए यहाँ पर करेंगे BC यहाँ पर head to tail connect कर दिया और फिर बदाए यहाँ पर CD head to tail यह 3 यानि 1 unit का 2 unit का और 3 unit का 3 vector है अब देखे resultant जब निकालना होता है तो first vector की tail और last vector की head को मिला देता है यह इसका resultant R हो गया और यह यहाँ पर देखे parallel line लिया और देखे यह angle theta यह angle आपको theta सबसे पहले निकालना होगा अच्छा देखे C e अगर आप check करिए C e तो C e आपका निकलेगा आपका देखे यहाँ पर कैसे 3 cos 30 देखे यह theta से लगा वो component क्या हो जाएगा cos component तो 3 cos 30 हो गया 3 root 3 divide by 2 हो गया C e अगर निकालते हैं देखे यह C e है तो आपका यह हो जाएगा 2 cos 30 यानि क्या होगा cos 30 value under root 3 by 2 यानि यहाँ पर root 3 हो गया 2 से 2 cancel होकर अब A e हम लोग निकालेंगे A e निकालेंगे आपने जरा बदाए यहाँ पर C e निकाल लिया है और C e निकाल लिया है माइनस कर दियेगा यहाँ पर आप माइनस कर देंगे और देखे यहाँ से क्या कर देंगे C e माइनस C e कर देंगे और बताए यह आ जाएगा 3 root 3 divided by 2 है और माइनस root 3 बताए root 3 divided by 2 यहाँ पर हो जाएगा और इस तरह से देखे अगर d e हम लोग निकालते हैं तो d e आप बदाएगा अगर यहाँ पर यह parallel line लेते हैं इसके parallel line लेते हैं तो यह sign component होगा यह cost component होगा तो यह वाला क्या होगा sign component इसका मतलब d e क्या हो जाएगा 3 sin 30 के हो गया sin 30 हाफ होता है यानि 3 by 2 हो गया अब 10 theta निकालें इस right angle triangle में तो 10 theta देखिए perpendicular divide by base हो गया यानि पताए यह d e divide by क्या होगा यहाँ पर a e हो गया और d e की value आपको यहाँ पर पता है 3 by 2 है और a e की value root 3 by 2 है तो यहाँ से cancel हो जाएगा और बताए यह root 3 निकल जाएगा इस तरह से theta कितना हो गया root 3 आप जानते है 1060 के value root 3 होती है तो theta कितना हो गया 60 degree आ गया so the resultant vector will makes angle 150 देखिए यह theta आया है और अगर a b से check करें तो पूरा angle 90 plus 60 कितना हो गया 150 हो गया so the resultant vector will makes an angle of 150 degree with the first vector a b यानि option कौन सा हो गया यहाँ पर option चेक करिए यहाँ पर तो option यहाँ पर देखिएगा यह fourth number option correct आ रहा है चलिए lecture number 5 के हम लोग second question पर बढ़ते है और देखिए second question क्या है what is the angle between p plus q and p cross q vector p plus q और vector p cross q पहले आप खुद से try करिए इसको pause करके option 0, pi by 2, pi by 4 और pi है और फिर हम लोग चलिए आपको लगवाते हैं यहाँ पर और देखिए यहाँ पर आप देखिए आप p plus q को हम लोगो ने ले लिया a और p cross q vector p cross q को यहाँ पर ले लिया b आप देखिए a dot b a b cos theta होता है तो a dot b रखा तो यहाँ पर p plus q dot p dot p plus q vector और dot यहाँ पर p cross q हो गया a dot b आपका a b cos theta होता है अब देखिए यहाँ पर यह जैसे triple product का rule होता है triple product में dot product का rule करते है scalar product और vector product होता है तो एक तरह से यहाँ distributive होता है तो distributive होगा dot product जो होगा distributed तो p dot p cross q हो गया q dot p cross q क्योंकि distributed law में आपका क्या हो गा इसका इससे multiply हो जाएगा अच्छा कभी भी आपको बता दें ट्रिपल प्रोडक्ट में अगर value क्या होती है ? zHEROO होती है और देखे दीरे दीरे हम लोग अवर तरह की कुछन लगाते जा रहे हैं ऐसा नहीं कि नीट में सब तफ ही पूचा जाता है ज्यादा तर्ए आसान ही पूचा जाता है इसलिए हम लोग आपको जुछ तरह के पूछे जाते हैं वही हम लोग बता रहे हैं बहुत ज़्यादा टफ में नहीं जा रहे हैं ठीक है देखें फाइंड टार्क आफ फोर्स आपको दिया है एफ इक्वल टो माइनस ट्री आइकप प्लस फाइफ के कैप आइक्टिंग एड़ पॉइंट आर इक्वल टो सेवन टो क्रास प्रोड़क्ट निकालना है तो देखें टार कि एक्वल टो क्या होगी हूं पर आर क्रास एफ क्यों ओगया आपको यहां पर आपको क्या करना है आ cross product यहाँ पर निकालिए और देखे यहाँ पर R की value I, J cap एक तरह से रखे यह rule जैसे आप रखते हैं A1, B1, A1, A2, B1, B2, C1, C2 तो I, J और K cap रख दिया है आप और आप देखे R cross F रखना तो सबसे पहले R की value रखेंगे तो R के term में देखेंगा पहले यहाँ पर देखें पीछे पलट के देखना पड़ेगा और यहाँ पर देखेंगा R वाले में पहले I की जगहाँ पर 7 आ रहा है और जे की जगहाँ पर 3 और K की जगहाँ पर 1 आ रहा है तो यह इस तरह से यहाँ पर रख दिजे इसके minus plus sign के अब आपको पता है कि जब पहरूल में पहले I कैप आथा और I कैप आएगा यह पूरा गाइब हो जाएगा ऐसे ऐसे पूरा गाइब हो जाएगा चलिए आपको यहाँ पर समझा देते हैं यह पूरा यहाँ पर गाइब हो जाएगा और क्या करते हैं इसको इससे cross multiply करते हैं यानि 5 into 3 क्या हो गया 15 हो गया और देखेगा माइनस बीच में होता है और फिर 1 into 1 क्या हो गया 1 minus 1 हो गया तो 15 minus 1 कितना हो गया 14 ये अभी solve करतेंगे इसको उसके बाद फिर क्या करते है अब जरा बदाएगा माइनस जे कैप रखना होगा तो माइनस जे कैप रखेंगे तो अब बदाएगे जे वाला पूरा गाइब हो जाएगा अब क्या करेंगे इस से मुटिप्ला करेंगे 7 इंटू 5 कितना हो गया 35 पहले A1 वाले टर्म को करते हैं पहले 5 वाले को कर दिए 7 इंटू 5 यहाँ पर 35 हो गया और 1 इंटू माइनस 3 क्या हो गया पहले से यहाँ माइनस हो गया तो माइनस माइनस क्या क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा तो यह आ गया अब हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग यहाँ पर आँड देखिएगा यहाँ पर कैप अला रखेंगे, तो कैप अला पूरा गाय ओगा हो गया, अब देखें यहाँ पर 15-1 क्या हो गया 14 I cap हो गया यहाँ पर 35-3 क्या हो गया मानस 38 J cap हो गया और यहाँ पर 16 K cap हो गया option 1 यहाँ पर correct होगा देख लिजेगा option 1 यहाँ पर correct होगा तो option 1 यहाँ पर है और चलिए lecture number 5 के हम लोग fourth number question बढ़ते हैं इसको simply सिर्फ cross product से question था आप निकल लिया और cross product और dart product तो आप लोग अच्छी तरह से जानते ही होंगे और determinant के method से आप cross product निगाल देते हैं देखें फूर्थ number question देखें आप article is moving eastward with a velocity of 5 meter per second in 10 seconds the velocity changes to 5 meter per second northward the average acceleration in this time आपको देखें पहले क्या चल रहा था पहले इसको आप खुछ से try करी फिर हम लोग आगे आपको बता दे रहे हैं यहाँ पर देखें पहले आपका यहाँ पर क्या जाता है वी वन जो होता है पहले आपका final minus initial final हो गया v2 और initial क्यों हो गया minus minus v1 हो गया तो यहाँ v2 minus v1 करेंगे तो वेक्टर का एक तरह का यहाँ पर difference है क्या है वेक्टर का difference है और वेक्टर का difference बताईगा आपको बता देखें वेक्टर subtraction is nothing but addition of negative vector तो यह एक तरह सा add करिए बस जो positive vector उसको minus कर दिये इसका मतला अगर वो नार्थ में तो इसको south में कर दिये south में है तो north में कर दिये east में है तो west में कर दिये negative का मतलब यह हो गया यानि direction पलड जाएगी तो देखें v2 यहाँ पर plus में था तो v2 north की तरह था v2 हमने north की तरह रख दिया V1 minus हो गया, इसका मतलब पहले east की तरफ था, अब क्या हो जाएगा, यहाँ पर west की तरफ हो गया, अब लाब पैलोग्राम से delta V इसका यह दिखा रहा है, अब देखे, mod कर दिएगा इसका, तो दोनों विक्टन 90 की पर है, तो बताएगा, mod करेंगे, तो R equal to under root A square plus B square plus 2AB cos it होता cos 90 0 हो गया, तो यहाँ पर बताएगा, V1 का square plus V2 का square यह हो गया, और V1 और V2 दोनों 5 दिया वो, तो 5 2 meter percent आ गया, acceleration होता है, बताएगे, rate of change of velocity होता है, तो delta V 5 root 2 है, और time interval 10 का है, यहाँ रख दिया, 1 by root 2 meter percent square यहाँ पर आ गया, और direction देख लिजए, नार्थ वेस्ट आगे, direction सबसे main important होती है, तो direction जरा बताएगे, यहाँ पर नार्थ वेस्ट आ गए, और यह चिक कर लिजएगा, direction निकालना ही सबसे आदा main यहाँ पर होता है, और, चलिए, लेक्षे नमबर 5 के, हम लोग 5th question पर आते हैं, following six of three forces, Ix on a body whose resultant can not be 0, आपको बताना किसका resultant, 0 नहीं हो और बहुत अच्छा question है इसको, इसके लिए पहले concept छोटा सा आपको हम बता देते हैं, if there are three vectors, A, B and C, then there's sum can be 0, if, IFF if है, इसका मतलब, if and only if, याद रखेगा, इनका sum तभी 0 होगा, जब A और B, A और B जिसको आपने लिया है, वो C से कम हो, इसका मतलब एक सबसे बड़ी value को आप ले लेंगे, C, बाके छोटी values को आप क्या ले लेंगे, यहाँ पर A और B ले लेंगे, और देखें, दूसरी condition क्या है, A plus B, यानि जो दोनों छोटे जो आपने लिया है, उनका sum C से ज़्यादा होना चाहिए, या बराबर होना चाहिए, तब यह बताएगा, इन तीनों important है, और देखें, आगर हम लोग option चेक करें पीछे वाले में, तो पीछे वाले option में यहाँ पर चेक करिएगा, तो 10 और 10, भाई, इसमें तो सब बराबर ही है, माल लिजिए, इसको हमने C ले लिया, और इसको A और B ले लिया, तो पहली condition तो यहाँ फुल्फिल नहीं कर रह इसका मतलब यह तो नहीं सही है, यहाँ पर भी देखें, 10 और 10, 20 होगा, 20 equal, main condition जो दूसरी वाली होती है, तो दूसरी वाली condition को फुल्फिल कर रहा है, इसका भी सम बदाएगा, 0 होगा, यहाँ पर देखें, 10 प्लस, 20 बदाएगा, A और B क्या होगा, 30 और 30 जरा बदाएग यहाँ पर कौन सा option देखें, correct होगा, यहाँ पर, 4th number option देखेंगा, अगर 10 वाले को हमने A लिया, 20 वाले को हमने B लिया, और C जो सबसे आदा था, उसको 40 ले लिया, तो पहली condition को फुल्फिल कर रहा है, लेकिन 2 वाले को यहाँ पर फुल्फिल नहीं कर रहा है, इसका at right angle to each other, when, आपको option दिया हुआ है, दो vector बताएगा, right angle पर होंगे, जब उनका option चेक कर लिए, A plus B equal to 0 दिया है, A minus B equal to 0, A cross B equal to 0, और A dot B equal to 0, आपको बता दें, dot product जो होता है, वो होता है, A dot B equal to A B cos theta के, तो A B cos theta, अगर बताएगा 0 होगा, तो theta क्या हो जाएगा, यहाँ पर, cos theta बताएगा 0, इसका मतलब theta क्या हो जाएगा, 90 degree, तो याद रखिएगा, अगर आप खुद चेक कर लिएगा, right angle पर होंगे, fourth वाली condition में, क्योंकि a dot B क्या ह गया, A B cos theta, और A B cos theta 0 है, तो वदाए, cos theta 0, और cos 90 की value क्या होती है, 0 होती है, इस तरह से, यहाँ पर, आपका कौन सा option आ गया, यहाँ पर fourth number option आ गया, इस तरह से, आज lecture number five में, हम लोगोंने six questions लगाए, और सब आसान थें, और अच्छे questions थें, लेकिन इसी तरह की questions पूछे जाते हैं, तो आगे के lecture में, हम लोग अब lecture number six में, और भी कुछ questions लाएंगे, projectile की question लाएंगे, अभी हम लोगोंने motion रिपन दी, vector की question लाया, अब हम लोग projectile की लाएंगे, धिरी धिरी यह series आगे बढ़ती जाएगी, आपको लगातार पढ़ना है, खोब मेहनत करना है, ज यहां के लिए बस इतना ही, thank you very much, खोब पढ़िये, जम कर पढ़िये